हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। आज हमारे पास है 2012 मॉडल TVS sport. आज हम इसका फुल डिटेल रिव्यू करने वाले हैं, साथ ही साथ इसके पॉजिटिव और निगेटिव्स के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। यह बाइक 10 सालों में एक लाख किलोमीटर पूरे चल चुकी है, इससे इसके बारे में हम आपको अच्छे से जानकारी दे पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो बिना किसी देरी के। सबसे पहले इसके लुक और फीचर्स की बात करें तो कुछ इस तरह की इसमें आपको लुक देखने को मिल जाती है। हेडलाइट की बात करें तो कुछ इस तरह की इसमें आपको नॉर्मल हेलोजन हेडलाइट देखने को मिल जाती है, सिंगल बल्ब के साथ आती है। इसमें आपको हाई बीम लो बीम देखने को मिलता है। ऊपर यहाँ पे आपको वाइजर देखने को मिल जाता है, जिसमें TVS की स्टिकरिंग देखने को मिल जाती है। ये ऑरेंज और वाइट कलर के इसमें आपको स्टिकर देखने को मिल जाते हैं। नीचे आपकी नंबर प्लेट देखने को मिल जाती है। इसके नीचे आपको फ्रंट टेलीस्कोपिक हाइड्रोलिक सस्पेंशन देखने को मिलते हैं। ये आपका फ्रंट का मडगार्ड देखने को मिल जाता है। इसमें आपको 17 इंच के 5 स्पोक अलॉय व्हील्स देखने को मिलते हैं। इसमें आपको कोई भी डिस्क ब्रेक नहीं मिलती, इसमें आपको नॉर्मल ड्रम ब्रेक ही दिए गए हैं। यहाँ पे आपको हेलोजन टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं। कुछ इस तरह के इसमें आपको ओ देखने को मिल जाते हैं। नॉर्मली अपने बाइकों में केवल ब्लैक कलर के ओ देखे होंगे, लेकिन इसमें वाइट और ब्लैक का कॉम्बिनेशन दिया गया है, जो कि काफ़ी यूनिक लगता है। यहाँ पे आपका क्लच देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपका पासिंग का स्विच देखने को मिलता है। और यहाँ पे आपसे अपने हेडलाइट को ऑन ऑफ कर सकते हैं। ये आपका हाई बीम लो बीम का स्विच हो गया। यहाँ से नीचे से आप अपने टर्न इंडिकेटर ऑन ऑफ कर सकते हैं, लेफ्ट राइट ऑन ऑफ। यहाँ पे आपका हॉर्न देखने को मिल जाता है और इसके नीचे आपको चोक का लीवर देखने को मिलता है। यहाँ पे आपका स्पीडोमीटर देखने को मिल जाता है, इसमें 140 तक मार्किंग की गई है। हालांकि इसकी टॉप स्पीड 85 से 90 तक ही है। बीच में आपको ओडोमीटर देखने को मिल जाता है, इसमें आपके किलोमीटर पता चलते हैं। इसमें कोई डिजिटल मीटर नहीं दिया गया है, यहाँ पे आपको एनालॉग मीटर ही मिलता है। नीचे आपको TVS की बैजिंग देखने को मिल जाती है। इस साइड में यहाँ पे आपको फ्यूल मीटर देखने को मिल जाता है, जिससे आपके बाइक के फ्यूल स्टेटस आपको पता चलता रहता है। फुल हो गया, यहाँ हाफ हो गया। नीचे यहाँ पे आपको न्यूट्रल की लाइट और बगल में आपको हेडलाइट ऑन ऑफ के पता चल जाता है। यहाँ से आपको टर्न इंडिकेटर के साइन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको इग्निशन स्विच देखने को मिलता है, यहाँ पे ऑन ऑफ और लॉक देखने को मिलता है। एक यहाँ पे आपको आर लगे हुए थे, जिन्हें बाद में मॉडिफाई करवा के जुगाड़ से पत्ती के द्वारा यहाँ पे नीचे लगवाया गया है। इस साइड में आपको इलेक्ट्रिक स्टार्ट की यहाँ पे बटन देखने को मिल जाती है और यहाँ पे आपको एक्सीलेटर यानी थ्रोटल देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको फ्रंट ब्रेक देखने को मिल जाती है। कुछ इस तरह के इसमें आपको आर देखने को मिलते हैं। बात करें फ्यूल टैंक की तो यह 12 लीटर का फ्यूल टैंक है, जिसमें 10 लीटर आपका मेन में और 2 लीटर रिजर्व में स्टोर रहता है। यहाँ से आप अपने इसमें फ्यूल टॉपअप करवा सकते हैं। यहाँ पे आपको TVS की स्क्रीन देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको थोड़े से इंस्ट्रक्शन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको ड्यूरा लाइफ की बैजिंग देखने को मिलती है। नीचे बात करें तो सबसे मेन ये होता है, यहाँ से अपने आप अपनी बाइक के फ्यूल सप्लाई रोक सकते हैं, बंद कर सकते हैं। बीच में यहाँ पे करने पर आपकी बाइक की फ्यूल सप्लाई बंद हो गई है। ऊपर करने पर ये रिजर्व में लग जाती है और मेंस में लगाने के लिए इसको आपको नीचे करना होता है।
कुछ इस तरह की इसमें आपको सीट्स देखने को मिल जाती हैं जो कि काफ़ी कंफर्टेबल हैं। कम हाइट वालों के लिए भी इसमें काफ़ी ध्यान दिया गया है। बीच में थोड़ी सी गहराई है, इससे अगर आपकी हाइट कम है तो भी आपको चलाने में कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। चलाने में यह बाइक हालांकि काफ़ी कंफर्टेबल है। अभी हाल ही में मैंने इसमें 200 किलोमीटर एक दिन में कवर किए हैं, नॉन स्टॉप 100 किलोमीटर चलाई है, इसमें कोई थकान नहीं हुई, कोई परेशानी नहीं हुई इसमें। यहाँ पे आपको इसके गियर देखने को मिल जाते हैं। इसमें आपको फोर स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिलता है। इसमें पीछे की तरफ गियर पड़ते हैं, इसमें आगे की तरफ न्यूट्रल होता है। हालांकि कुछ बाइकों में आपने देखे होंगे आगे की तरफ गियर पड़ते हैं और पीछे की तरफ न्यूट्रल होते हैं, लेकिन इसमें पीछे की तरफ गियर पड़ते हैं और आगे की तरफ न्यूट्रल होता है। यहाँ पे आपको फुटरेस्ट देखने को मिलता है। नीचे यहाँ पे आपको साइड स्टैंड देखने को मिलता है। यहाँ पे आपका बीच में मेन स्टैंड देखने को मिल जाता है। यहाँ पे रियर पैसेंजर के लिए फुटरेस्ट मिल जाता है। यहाँ पे आपको चैन स्पार्क यूनिट देखने को मिल जाती है, जिससे पिछले टायर को पावर जाती है, जो कि आपकी बाइक को चलाता है। यहाँ पे अगर आपके साथ कोई लेडीज़ पैसेंजर है तो उसके लिए यहाँ पे फुटरेस्ट देखने को मिलता है। यहाँ से आप अपनी पिछली सीट को खोल या बंद कर सकते हैं। यहाँ आपके यहाँ पे आपको ई एस की बैजिंग देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको हॉर्न आपको देखने को मिलती है। यहाँ पे आपको एक ग्रैब हैंडल देखने को मिल जाता है, जो पिछले पैसेंजर के पकड़ने में काफ़ी हेल्प करता है। यहाँ पे आपको साइड का टर्न इंडिकेटर नॉर्मल हेलोजन ही मिलता है। पीछे साइड में आपको कुछ इस तरह की इसमें आपको टेल लाइट मिल जाती है। यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर मिल जाता है। यहाँ पे आपको नंबर प्लेट और ये एडिशनल डिग्गी हमने लगवाई हुई है, अगर आप चाहें तो आप भी लगवा सकते हैं, काफ़ी मदद करती है ये। यहाँ पे आपको एग्जॉस्ट या साइलेंसर देखने को मिल जाता है। रियर में भी आपको कोई डिस्क ब्रेक नहीं मिलती है, इसमें आपको नॉर्मल ड्रम ब्रेक ही देखने को मिलते हैं। यहाँ पर भी साइड पैसेंजर के लिए फुटरेस्ट मिल जाता है। ये आपका ड्राइवर के लिए यहाँ पे आपको फुटरेस्ट मिलता है। ये आपकी किक मिल जाती है, इसे स्टार्ट कर सकते हैं आप। यहाँ पे आपको रियर ब्रेक देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको TVS की बैजिंग मिल जाती है। इसमें आपको हंड्रेड सीसी का single cylinder four stroke engine देखने को मिलता है। यहाँ से आप इसमें इंजन ऑयल का लेवल चेक कर सकते हैं और रिफिल भी कर सकते हैं। इसमें 900 सौ एम एल एक बार में इंजन ऑयल आता है। यहाँ पे आपका स्पार्क प्लग मिल गया। ये स्पार्क प्लग काफ़ी ध्यान देने वाली चीज़ है। कभी कभार आपकी बाइक में स्पार्क प्लग में कार्बन आ जाता है तो आपकी बाइक स्टार्ट नहीं होती है, तो यहाँ से आप इसे खोल के इसका कार्बन साफ़ कर सकते हैं, इससे आपकी बाइक आसानी से स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पे आपको साइड गार्ड देखने को मिल जाता है। अगर बात करें इसके माइलेज की तो कुछ लोग कहते हैं कि ये सत्तर से अस्सी तक का माइलेज देती है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये भी नॉर्मल बाइकों की तरह ही पचपन से साठ किलोमीटर का माइलेज देती है। अब बात करते हैं इसके नेगेटिव्स की, तो सबसे बड़ा नेगेटिव इसका मुझे ये सेल्फ इलेक्ट्रिक स्टार्ट यानी सेल्फ वाली बटन ही लगी है। ये बाइक जब से आई है तब से हर दूसरे तीसरे महीने ये ख़राब होता ही रहता है। इस टाइम भी ये वर्क नहीं कर रहा है। और दूसरा है इसके मीटर्स, इसमें एक, एकदम से घटिया क्वालिटी के मीटर्स दिए गए हैं। ये तो बाइक आई थी तो तीन महीने बाद ही ख़राब हो गया था, उसके बाद हमने दो तीन बार सही भी करवाया, लेकिन तब से ये ख़राब ही है। तो ये लगभग पाँच छः सालों से ख़राब ही पड़ा हुआ है। और ये पिछले दो हज़ार किलोमीटर में हमने इसको तीन बार बदलवा लिया, लेकिन फिर से ख़राब हो चुका है ये। और ऐसा नहीं है कि हमने कहीं बाहर से करवाया, हमने इसे जेन्युइन TVS के पार्ट पार्ट ही मंगवाया है, इसमें बाहर का कोई लोकल पार्ट यूज़ नहीं किया गया है।
अब बात करते हैं इन एक लाख किलोमीटर में इसके इंजन में क्या कोई दिक्कत आई। तो आपको बता दें कि जैसे ही इसके एक लाख किलोमीटर इसने पूरे किए, तुरंत ही इसके ये इसने धुआं देना स्टार्ट कर दिया। जब मैंने इसे अपने मैकेनिक के पास दिखाया तो उसने ये बताया कि इसकी रिंगें जा चुकी हैं। तो बस इसका एक लाख किलोमीटर के बाद इसके रिंगें चेंज हुई, जिसमें लगभग दो से ढाई हज़ार का खर्चा आया था। इसके अलावा इसमें कुछ काम नहीं हुआ है। हाँ, और इसकी क्लच प्लेटें तो वो तो नॉर्मल सी बात है, वो तो बदलती रहती हैं। इसके अलावा ये चलने में बहुत ही अच्छी है। अगर आप इस तरह की कोई बाइक देख रहे हैं तो सेकेंड हैंड मार्केट में आपको दस से पंद्रह हज़ार में ये बाइक आराम से मिल जाएंगी। लेकिन लेने से पहले आप एक बार इसका इंजन को ज़रूर चेक करवा लें कि इंजन में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। हालांकि अगर आपको लोकल में चलना है तो ये बाइकें आपको कभी परेशान नहीं करने वाली हैं, आप इसे बिना झिझक उठा सकते हैं।
looks के मामले में ये मुझे उस टाइम जो स्प्लेंडर आती थी उससे भी ज़्यादा बेटर लगती है।
और इसको चलाने में भी काफ़ी मज़ा आता है। अगर इसके हेडलाइट के परफॉर्मेंस की बात करें तो ये भी काफ़ी बढ़िया है। कुछ इस तरह की इसमें आपको चाबी देखने को मिल जाती है। ये आपकी डिग्गी की चाबी हो गई और ये आपकी बाइक की चाबी हो गई।
वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप।
वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।